लिखने का इनका काम होता है पिछले प्रेस कॉंफरेंस में मैंने इनसे सवाल पूछा प्रेस वालों से सवाल पूछा आमतौर से ये पूछते हैं मैंने पूछा भी या एक बात बताओ आप नरेंद्र मोदी जी का चेहरा 24 घंटे दिखाते हो आप अश्वरिया राय जी की बात करते हो अक्षे कुमार की बात रखते हो आप महंगाई की बात क्यों नहीं रखते हो आप बेरोजगारी की बात क्यों नहीं रखते हो जो जम्मू कश्मीर में गरीब लोगों से उनकी जमीन जो छीनी जा रही है वो हमें मीडिया में क्यों नहीं दिखाई देता जो कश्मीरी पंडितों के साथ यहां सरकार अन्याय कर रही है आज सुबह मेरे साथ मेरे से मिलने एक डेलिगेशन आया और उन्होंने अपनी बात रखी मैं हैरान हो गया उन्होंने कहा और मैं मीडिया के सामने ये कहना चाहता हूं उन्होंने मुझसे कहा कि जब उनका डेलिगेशन लेफ्टेनन्ट गवनर के पास गया तो लेफ्टेनन्ट गवनर ने उनसे कहा कि तुम्हें भीक नहीं मागनी चाहिए ये देखिए लेफ्टेनन्ट गवनर ने कश्मीरी पंडितों के डेलिगेशन को कहा कि आपको भीक नहीं मांगनी चाहिए लेफ्टेनन्ट गवनर जी ये भीक नहीं मांग रहे है ये अपना हक मांग रहे है और अगर आपको कुछ करना चाहिए तो आपको इनसे माफी मांगनी चाहिए यहां पे जम्मू कश्मीर में मैं आया अभी जम्मू में चल रहा हूँ और यहां पे आपके लोग मुझसे मिल रहे है माताएं बहने युवा बच्चे किसान सब मिल रहे है यहां आते हैं सड़क पे आते हैं मेरे साथ चलते हैं और अपनी दिल की बात रखते हैं दो तीन चीज़े मैं जो वो मुझे कह रहे हैं मैं आपको कहना चाहता हूँ वो आप जानते हो मगर मैं दोरा देता हूँ सबसे पहले मुझे कहते हैं कि जम्मू में जो पहले अभी आता हूँ बेरोज़गारी के बारे में बोलता हूँ कहते हैं कि जो पहले जम्मू के लोग वियापार करते थे जम्मू को जम्मू कश्मीर को जम्मू कश्मीर के लोग चलाते थे आज बहार के लोग जम्मू और कश्मीर को चला रहे हैं और हमारा जो हक है हमारी जो आवाज है उसको अड्मिनिस्ट्रेशन सुनता नहीं है सारा का सारा ट्रेड बहार के लोग कर रहे हैं जम्मू कश्मीर के लोग देखते रह गए पहली बात दूसरी बात हिंदुस्तान में सबसे ज़ैदा बेरोजगारी सबसे ज़ैदा बेरोजगारी जम्मू कश्मीर में है और जम्मू में है तो यहाँ पर students पढ़ाई करते है कोई engineer बनना चाहता है माता पिता शिक्षा के लिए पैसा देते हैं कोई doctor बनना चाहता है कोई lawyer बनना चाहता है कोई army में जाना चाहता है पढ़ाई करने के बाद पता लगता है कि इस प्रदेश के लोग, प्रदेश की युवा लोयर, डॉक्टर, एंजिनियर नहीं बन सकते हैं पहले एक और रास्ता था आर्मी का रास्ता था वो भी आज बंद कर दिया है बीजेपी के लोग नई योजना लाएं है अगनीवीर योजना लाएं है और इनको जो आर्मी का इतोस है इनको वो ही नहीं समझाया देखिए, किसी भी काम में किसी भी काम को सीखने में कम से कम साथ आठ साल लगते हैं सही बात है? सही? आप खाना पकाती हैं? खाना पकाती हैं? आपको कितने साल लगे? खाना पकाने में, सीखने में कितने साल लगे आपको? साथ-ाठ साल लगे? मतलब, एक्सपर्ट आप साथ-ाठ साल में बनी? नहीं? तो किसी भी काम में साथ-ाठ साल लगते हैं आर्मी जो है एक परिवार है जो सेना लड़ती है वो रिष्टे के बल पे लड़ती है सेने के बीच में जो रिष्टा होता है उसके बल पे लड़ती है वो रिष्टा एक-दो साल में बनता ही नहीं है वो रिष्टा उस रिष्टे को बनने के लिए मजबूत होने के लिए कम से कम साथ-ाठ साल लगते हैं यह जो बीजेपी के लोग है इनको यह बात समझ नहीं आई यह सोचते हैं कि आर्मी की ट्रेनिंग छे महीने में हो जाएगी जो सीखना है वो छे महीने में हो जाएगा बिलकुल नहीं आर्मी में सालों लगते हैं एक सेनिक को तियार करने के लिए सालों लगते हैं उस सेनिक और दूसरे सेनिकों के बीच में रिष्टा बनाने के लिए तो ये अगनिवीर योजना जो है ये हिंदुस्तान की सेना को कमजोर करने की योजना है और ये बिचारे जो हमारे आर्मी के लोग ये कह नहीं सकते हैं मगर मैं जानता हूँ अगर इनसे पूछा जाए तो ये सारे के सारे कहेंगे कि ये अगनिवीर योजना के खिलाफ है अगनिवीर योजना गलत है तो वो रास्ता जो था वो भी बंद कर दिया इन लोगों ने पहले युवा आर्मी में जाता था 15 साल की उसकी सर्विस होती थी उसके बाद उसको पेंशन मिलती थी अगनिवीर योजना में चार साल की सर्विस होगी उसके बाद सैनिकों को घर भेज दिया जाएगा उनको कोई पेंशन नहीं मिलेगी तो ये जो देश का आर्मी के साथ रिष्टा है इस से खिलवार कर रहे है देश ने कहा था देश हर सैनिक से कहता है कि हम आपसे पंद्रा साल मांगते है उसके बाद हम आपकी पूरी जिंदगी आपको पेंशन देंगे आपकी इज़त करेंगे आपकी रिस्पेक्ट करेंगे आपकी रक्षा करेंगे तो ये अगनिवीर योजना जो पहले युवाओं के लिए एक रास्ता था ये भी इन्होंने बंद कर दिया बेरोजगारी क्यों आ रही है क्योंकि सरकार चुने हुए दो-तीन उद्योग पतियों के लिए काम कर रही है ये देखो यहाँ पे यहाँ पे आपका पूरा का पूरा वियापार जो भी आप करते हो सारा का सारा उन्ही दो-तीन उद्योग पतियों के हाथ चला जाएगा सचा ही है और नरेंद्र मोदीची ने आपसे कहा आपसे कहा था कि देखिए नोट बंदी काले धन के खिलाफ योजना है काला धन मिट गया गया नहीं मिटा ना भाईयों और बेहनों नोट बंदी और गलत जी एस्टी योजना है नहीं है ये हत्यार है ये छोटे वी अपारियों को स्मॉल और मिटियल साइज बिजनस वालों को मारने के खतम करने के हत्यार है और सचा ही ये है कि इस देश को रोजगार सिरफ ये लोग दे सकते हैं ये जो दो-तिन बड़े उध्योगपती हैं ये देश को रोजगार दे ही नहीं सकते हैं भी कोशिश कर लें यह नहीं दे सकते हैं तो इन्होंने क्या किया नरेंद्र मोधी जी और बीजेपी ने क्या किया जो हिंदुस्तान की रीड की हड़ी है जो रोजगार देने वाली रीड की हड़ी है छोटे भी अपारी स्मॉल और मीडियम बिजनस इस रीड की हड़ी को इन आप दूसरा सवाल पूछोगे महिंगाई इतनी क्यों बढ़ रही है वही कारण है पूरा का पूरा धन हिंदुस्तान का दो तीन उद्योग पतियों के जेब में जा रहा है पहले पेट्रोल का दाम क्या होता था आज कितना है 100 रुपे तो जब आप आपके जेब में से जो 50 रुपे निकल रहे हैं वो कहां जा रहे हैं हवा में तो गाइब नहीं हो रहे कहीं ना कहीं तो जा रहे होंगे क्या वो छोटे वी अपारियों के जेब में जा रहे हैं नहीं किसानों के जेब में जा रहे हैं क्या नहीं बेरोजगार युवाओं के जेब में जा रहे हैं क्या नहीं यह गैस सिलिंडर के दम बढ़ रहे हैं उसका पैसा कहा जा रहा है वो भी तीन-चार लोगों के पास अभी यहाँ पे आपका सेव आते हैं सेव बिखते हैं फाइदा किसको जाएगा देख लेना तो पूरा का पूरा धन देश का पूरा का पूरा धन तीन-चार लोगों के हाथ में जा रहा है और बाकी हिंदुस्तान बेरोजगारी महिंगाई का सामना कर रहा है इसलिए हमने यह यात्रा कन्या कुमारी से कश्मीर तक शुरू की और इसमें आपने हमारी जबरदस मदद की है आप यह मत सोचिए कि 3500 किलोमेटर चलना असान है यह असान काम नहीं है जब हमने शुरू किया था हमने सोचा कि यह देखो काफी मुश्किल काम है मगर चलने के बाद पता लगा यह तो असान है कोई मुश्किल नहीं है इसमें इतना इतनी मदद आपने की हमारी मैं आपको बता रहा हूं सुबह हम उठते पांच बजे सुबह उठते थे अब यहां पे सिक्योरिटी वालों ने कहाए कि साथ बजे निकलना है मैं चाहता था छे बजे निकल जाना चाहिए मगर इन्होंने का नहीं साथ बजे निकलेंगे चिट्टी लिग दी तो मैंने एक्सेप्ट कर ली बात कि ऐसे लगता था कि पहला किलोमेटर चल रहे हैं ठकानी नहीं होती थी बिल्कुल कि पूरा अपने पुरी मदद की पूरी शक्ति डाली प्यार दिया यात्रा को किसी को चोट लगती थी आप एकदम उठा लेते थे मदद करते थे काफी लोगों को चोट लगी हस्पताल जाना पड़ा आपने एकदम मदद की हमारे यात्री चलते हैं रेस्टरांट में डाबे में खाना खाने जाते हैं उनसे कहते हैं कि भाईए हम आपसे पैसा नहीं पैसा नहीं लेंगे आप भारत जोड़ रहे हो हमें आपका पैसा नहीं चाहिए यह देखो यह कह रहे हैं आज नहीं लिया पूरे देश में टमिल नाडू से केरला करनाटक महराश्त्रा हर प्रदेश में जहां भी हम जा रहे हमारे यात्रियों से आप पूछिए रेस्टरॉंट में ढाबे में उनको पैसा नहीं देना पड़ता यह प्रेसवाले पूछते हैं राउल गांधी टी-शर्ट में क्यों है राउल गांधी टी-शर्ट में क्यों है आप इतना प्यार दे रहे हो इतनी महबबत दे रहे हो कि में ठंड नहीं लग रही अब यह इनको बात नहीं समझाएगी आई नहीं सकती मैं आपको तारों पसीना आ रहा है मुझे भी तो ये मुद्दे हैं और सबसे बड़ा मुद्दा सबसे बड़ा सबसे बड़ा मुद्दा अंत में जो आपका स्टेटूट का मुद्दा है उससे बड़ा कोई मुद्दा ही नहीं है तो आपका आपका हक पूरा हक इनों ने छीन लिया तो एक दम कॉंग्रेस पार्टी पूरा पूरा समर्थन आपको यो आपका स्टेट थोड़े है उसको रिइंस्टेट करने में पूरा हम दम लगा देंगे आपने आपने इतना प्यार दिया दिल से आपका मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ और अभी हम आपके साथ और चलेंगे आपसे मिलेंगे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद अच्छा अंत में तारचंद जी पिरजादा जी मुला राम जी और जो NC से नैशनल कॉंफरेंस से यहाँ लीडर्स आए हैं उनका भी मैं स्वागत करता हूँ धन्यवाद जेहिंद बहुत धन्यवाद राहू जी अब आप मेरे साथ बोलेंगे नफराद छोड़ो नफराद छोड़ो नफराद छोड़ो नफराद छोड़ो नफराद छोड़ो बहुत बहुत धन्यवाद बहुत थे झाल झाल